जनजातीय मंत्री जो अभी अर्जुन मुंडा हैं, खुद जब jharkhand के मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने सेंट्रल को भेजा था कि कुर्मी को आदिवासी सूची में शामिल की जाए। उसके अलावा एक और बात है कि इसकी इस डिमांड का कई आदिवासी नेताओं ने भी बराबर समर्थन दिया है। खुद जो उन, उनकी जो चिट्ठी है उसमें हेमंत सोरेन का नाम जो है पहले नंबर पर सिग्नेचर है कि हाँ कुर्मी जो है आदिवासी सूची में शामिल करने के लिए योग्य है। नहीं, कुर्मी नेताओं का यह भी कहना है कि जो लोग इन मांग में आगे नेतृत्व जो कर रहे हैं कि ज़्यादातर जो आदिवासी जो लोग हैं हम लोग के मांग के सपोर्ट में है, कुछ मात्र जो नेतागिरी करते हैं या उसका जो नेतृत्व करते हैं, मतलब आम जन का समर्थन नहीं है। मिला जुला के बात किया जाए कुछ लोगों का ही यह कहना है सर।
आप आप मैं
जोहार, नमस्कार, मैं हूं रंजीत कुमार और मेरे साथ है सोशल एक्टिविस्ट shashipanna जी, जो लगातार जो है विरोध कर रहे हैं कि कुर्मी समाज को आदिवासी सूची में शामिल नहीं किया जाए। सीधे उनसे बात करते हैं। पिछले कुछ सालों में कई जातियों को शामिल किया गया है आदिवासी सूची में, लेकिन खासकर कुर्मी का ही क्यों विरोध किया जा रहा है और उसके पीछे क्या कारण है?
देखिए, पहला बात मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ कि जो कुर्मी है, कुर्मी आदिवासी नहीं है। इसका पहले भी आदिवासी समाज द्वारा इसका विरोध किया गया है। जब जब इनके द्वारा ये मांग किया गया कि कुडमी को आदिवासी की सूची में शामिल किया जाए, हम लोग के द्वारा पुरजोर तरह से विरोध किया गया है, चाहे वो 2004 आसपास की बात हो, 2018 की बात हो या 2023-24 की बात हो। हम लोग हमेशा विरोध किए हैं क्योंकि इनका जो भाषा, संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज है, कोई भी आदिवासी से मेल नहीं खाती है। जो लोकुर कमेटी द्वारा जो ये पांच क्राइटेरिया बोला गया था आदिवासी में जो शामिल करने के लिए, उसमें से भी कोई क्राइटेरिया इनके द्वारा फुलफिल नहीं किया जाता है। और ये टीआरआई द्वारा रिसर्च रिपोर्ट भी इस पर एक विस्तृत रिपोर्ट 2004 और 2020 में भी केंद्र सरकार जनजातीय मामले के मंत्रालय को भी ये सौंपा गया है और इसे जनजातीय मंत्रालय द्वारा भी इसको अस्वीकार कर दिया गया है। जब सरकार अस्वीकार कर रही है और अभी हाल फिलहाल में हाई सुप्रीम हाई कोर्ट कोलकाता के द्वारा भी इसे अस्वीकार किया गया है, तो फिर आप ज़बरदस्ती क्यों मांग कर रहे हैं? अब मैं दो चार और डिस्टिंक्शन बताना चाहता हूँ। आदिवासी का जो भाषा है, हम लोग का एक तरह से द्रविडियन या ऑस्ट्रो एशियाटिक लैंग्वेज फैमिली में आता है। इनका जो भाषा है वो इंडो आर्यन लैंग्वेज फैमिली में आता है। क्षेत्र के साथ भाषा भी बदलता है। बिहार में मगही बोलते हैं, jharkhand में खोरठा कुरमाली बोलते हैं, बंगाल में बंगला और उड़ीसा में उड़िया बोलते हैं। क्षेत्र के साथ भाषा भी बदलता है। हम लोग जो आदिवासी समुदाय हैं, चाहे उरांव, मुंडा, संथाली, खड़िया कोई भी हो, jharkhand में हम उरांव कुड़ुक बोलता है, बंगाल में भी उरांव कुड़ुक बोलता है, उड़ीसा में भी उरांव कुड़ुक बोलता है, चाहे वो दिल्ली आसाम में भी रहे वहाँ कुड़ुक बोलता है। उसी तरह संथाल अपना भाषा संथाली, चाहे वो jharkhand में हो, बंगाल में हो, उड़ीसा में हो, आसाम में हो या दिल्ली में हो, वो अपनी भाषा बोलते हैं, लेकिन इनका क्षेत्र के साथ भाषा बदलता है। और बहुत सारा रिसर्च और बहुत सारा जो इतिहासकार द्वारा ये भी बताया गया है, ये सेंट्रल इंडिया से माइग्रेट करके यहाँ पर छोटा नागपुर में आकर के बसे हैं। तो ये कहीं से भी इनका मेल नहीं खाता है। उसके साथ
नहीं माइग्रेट माइग्रेट करके तो कहते हैं कि रो, रोहतासगढ़ से उरांव लोग जो है आके jharkhand में बस गए थे।
रोहतासगढ़ कहाँ पाकिस्तान में है?
हाँ।
रोहतासगढ़ तो यहाँ बगल में है, छोटा नागपुर के बगल में आपको रोहतासगढ़ यहाँ jharkhand से देखिएगा तो एक सौ अस्सी नब्बे किलोमीटर का दूरी केवल है।
हाँ। हाँ हाँ।
और सिर्फ
नहीं तो कुर्मी समाज सेंट्रल एशिया से आया है माइग्रेट सेंट्रल इंडिया से ठीक।
सेंट्रल एशिया नहीं, सेंट्रल इंडिया बोल रहे हैं हम, सेंट्रल इंडिया से आया है।
हम्म हम्म।
तो ये एक बात है। साथ में आज तक jharkhand अलग होने के बाद भी जितना भी आदिवासी अधिकार से संबंधित आंदोलन हुआ है, इस पे इनका किसी भी तरह से भागीदारी नहीं हो, चाहे C N T S P T संशोधन विधेयक के खिलाफ आंदोलन हो, चाहे आपका भूमि अधिग्रहण बिल के खिलाफ आंदोलन हो, सरना धर्म कोड के खिलाफ आंदोलन, सरना धर्म कोड की मांग को लेकर के आंदोलन हो, कोई भी आंदोलन में इनके द्वारा शामिल नहीं हुआ गया है।
हम्म। हम्म।
तो ये पूरी तरह से इतिहास को तोड़ मरोड़ करके, तथ्य को बदल करके इनके द्वारा बात रखा जा रहा है। और जो इनका डिमांड है, ये जो मांग रखते हैं कि उन्नीस सौ तेरह और एक उन्नीस सौ इकतीस का ये जो डॉक्यूमेंट दिखाते हैं, ये डॉक्यूमेंट भी मेरे पास है।
हम्म।
मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ कि 1950 से पहले कोई एसटी का लिस्ट नहीं था, ठीक है।
अच्छा।
और ये जो 1913 का ये जो डॉक्यूमेंट भी दिखा रहे हैं, इससे स्पष्ट नहीं होता है कि ये आदिवासी का सूची है या कोई किसी तरह से ये आदिवासी का सूची है, ये नोटिफिकेशन नहीं है इसमें, बल्कि ये दिखाया गया है कि जो इंडियन सक्सेशन एक्ट 1865 है, उससे ये ये समुदाय को हम एग्जेम्प्ट कर रहे हैं, उससे हम हटा रहे हैं, बस यही केवल लिखा हुआ है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो इससे ये नहीं प्रूफ हो जाता है कि ये आदिवासी है। और, और बाद में अध्ययन करने के बाद में पता चला कि ये आदिवासी नहीं है, इसलिए 1950 के समय में इनको जब आदिवासी का एक लिस्ट सूची तैयार हुई उसमें इनको नहीं रखा गया।
हम्म। हम्म।
तो ये स्पष्ट है यहाँ पर, इस पर किसी भी तरह किंतु परंतु की कोई बात नहीं है। और आदिवासी समाज पुरजोर तरीके से इसका विरोध करती है और लोग अभी आक्रोशित भी है।
हाँ।
हम लोग जो इनके द्वारा भी हाईकोर्ट में एक पिटिशन दायर किया गया और हाईकोर्ट द्वारा स्वीकार किया गया है, हम लोग उसमें इंटरवेन करेंगे, आदिवासी समाज आदिवासी संगठन द्वारा इंटरवेन किया जाएगा। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, दिखाना भी चाहता हूँ, एक पिछले साल का ये एक न्यूज़ का रिपोर्ट है, जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया था, ठीक है, कि high court does not have power to direct changes in scheduled tribe list.
हम्म हम्म।
ये जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने स्पष्ट कहा है। और उन्होंने एक वर्ष 2000 में एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का जजमेंट आया था, उसको रेफरेंस लेकर के इस बात को कहा है। आर्टिकल 342 में, 342(1 में सिर्फ प्रेसिडेंट के पास पावर है किसी कम्युनिटी को एसटी लिस्ट में इंक्लूड या एक्सक्लूड करने का।
हाँ।
तो ये हाई कोर्ट के पास या स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर नहीं है, और स्टेट गवर्नमेंट की सेंट्रल गवर्नमेंट तो पहले ही इसको रिजेक्ट कर चुकी है। तो ये जबरन आंदोलन कर रही है, हम इसको हम खारिज करते हैं और हम मांग करते हैं, उनसे अपील करते हैं कि आप भी झारखंडी हैं, आपका अगर विकास चाहिए, आपको आपको अगर आपको लगता है कि हम लोग पिछड़े हैं तो आप स्पेशल यहाँ बहुत सारा विशेष योजनाएं सरकार से डिमांड कीजिए, हम भी उसका समर्थन करेंगे। लेकिन
ठीक है, ये जो अभी कई जातियों को तो आदिवासी सूची में पिछले कुछ समय से शामिल किया गया है, ये भी सच है। और दूसरी बात है कि जब जनजातीय मंत्री थे, अभी तो चुनाव का समय आचार संहिता लगा हुआ है, लेकिन जब जनजातीय मंत्री जो अभी अर्जुन मुंडा हैं, खुद जब jharkhand के मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने सेंट्रल को भेजा था कि कुर्मी को आदिवासी सूची में शामिल की जाए। उसके अलावा एक और बात है कि इसकी इस डिमांड का कई आदिवासी नेताओं ने भी बराबर समर्थन दिया है। खुद जो उन, उनकी जो चिट्ठी है उसमें हेमंत सोरेन का नाम जो है पहले नंबर पर सिग्नेचर है कि हाँ कुर्मी जो है आदिवासी सूची में शामिल करने के लिए योग्य है। इन सभी बातों पर क्या कहना है?
देखिए देखिए पहला बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हम लोग किए थे ये प्योरली सामाजिक मुद्दा पे था।
हम्म हाँ हाँ।
ये किसी पार्टी या किसी पार्टी पॉलिटिक्स या वोट मांगने इसको लेकर के नहीं था।
हम्म
आचार संहिता को देखते हुए हम लोग पूरी तरह से सामाजिक मुद्दे पे ही हम लोग बात करने के लिए आए थे।
हाँ हाँ।
पहला बात। दूसरा बात, पॉलिटिकल पार्टी क्या कहती है क्या नहीं वो हम बाद में हम बात करेंगे। लेकिन अगर इस तरह का मांग अगर वो किए थे और यहाँ से प्रस्ताव भेजा भी गया था, मैं आपको बताना चाहूँगा 2004 में जब वो मुख्यमंत्री थे उस समय यहाँ से कैबिनेट से पास करके केंद्र सरकार को ये प्रस्ताव भेजा गया था।
हाँ। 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 हम्म हम्म।
फिर केंद्र सरकार से वापस फाइल आया था कि ये जो आप कैबिनेट से भेजे हैं वो अधूरा है, जानकारी के साथ भेजे हैं, आप एथनोग्राफिक स्टडी रिपोर्ट के साथ आप नहीं भेजे हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो फिर दोबारा राज्य सरकार द्वारा एथनोग्राफिक स्टडी रिपोर्ट के साथ दोबारा भेजा गया केंद्र सरकार को, जनजातीय मंत्रालय को।
हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद ये निर्णय लिया गया वर्ष 2015 में कि इनकी जो मांग की गई है उसे अस्वीकृत की गई है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो ये ऑलरेडी 2015 में ही ये मांग को अस्वीकृत कर चुक कर गई है, भले यहाँ से कुछ भी भेज दिया जाए, ठीक है, लेकिन जब टीआरआई का रिसर्च उनके खिलाफ है, हाई कोर्ट का जजमेंट उनके खिलाफ है, तो ये सरकार कोर्ट और हाई सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ और ये टीआरआई का रिसर्च रिपोर्ट के खिलाफ नहीं ना जाएगी।
अस्वीकृत हो गया। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो ये पहले ही ये इसको अस्वीकृत कर चुका है।
नहीं नहीं, कुर्मी नेताओं का यह भी कहना है कि जो लोग इन मांग में आगे नेतृत्व जो कर रहे हैं कि ज़्यादातर जो आदिवासी जो लोग हैं हम लोग के मांग के सपोर्ट में है, कुछ मात्र जो नेतागिरी करते हैं या उसका जो नेतृत्व करते हैं, मतलब आम जन का समर्थन नहीं है। मिला जुला के बात किया जाए, कुछ लोगों का ही यह कहना है सर।
आप आप मैं मैं आपको कहना चाहूँगा कि आदिवासी बहुल जितना भी गांव है वहाँ आप जा कर के एक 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 व्यक्ति से आप ये सवाल पूछिए, एक एक गांव टोला में कि आप कुर्मी को आदिवासी में शामिल करना चाहते हैं, सब कोई ना बोलेंगे।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ। जी जी। हम्म। अच्छा।
ये कुछ लोग का बात नहीं है, पूरे आदिवासी समाज का बात है और आदिवासी समाज के बीच से जो बात उभर के आ रही है उसी बात को हम लोग यहाँ पर आप लोग के समक्ष रख रहे हैं।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो ये हम लोग का कोई व्यक्तिगत राय नहीं है, ये पूरे समाज का जो राय है उसको हम लोग आप लोग के सामने रख रहे हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
अगर ये आपको हम लोग के बातों पे विश्वास नहीं है तो आप लोग ये फील्ड में जा कर के ये प्रत्येक व्यक्ति से प्रत्येक गांव टोला में आप पूछ लीजिए, एक व्यक्ति भी नहीं होगा जो इसका समर्थन, जो समर्थन करेंगे कहीं ना कहीं वो राजनीतिक रूप से प्रेरित होंगे, वही समर्थन करेंगे।
ठीक है ठीक है, वो तो अब हाँ हाँ। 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 हाँ।
तो ये क्लियर बात है, ठीक है। तो ये हम लोग समाज के द्वारा इसको नकार दिया गया है, हम लोग कभी समर्थन नहीं करेंगे और आगे भी विरोध करेंगे तो हम आगे बड़ा आंदोलन इसके लिए करेंगे।
चलिए ठीक है, बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।